नमस्कार, हफ्ते की बात के इस एपिसोड में आपका फिर से स्वागत है। एक तरफ जब पूरे देश में छापामारी चल रही थी सोशल एक्टिविस्ट के घरों पर, वहीं दूसरी तरफ आरबीआई ने अपनी रिपोर्ट जारी की जिसमें बताया गया कि Demonetisation के समय लगभग 99 परसेंट से ज़्यादा वोट वापस आ चुके हैं। आज उसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ उर्मिलेश जी एक बार फिर से जुड़े हुए हैं। उर्मिलेश, NewsClick में आपका स्वागत है। तो एक तरफ जब हम देख रहे थे कि देश के विभिन्न हिस्सों में सोशल एक्टिविस्ट की हाउंडिंग चल रही थी, छापामारी चल रही थी, उनके घरों पे अरेस्ट हो रहे थे, आरबीआई की रिपोर्ट का जिक्र जो है वो मेन स्ट्रीम मीडिया से भी कहीं ना कहीं मिसिंग है, क्योंकि Modi जी ने तो कहा था कि पूरा काला धन जो है वो पकड़ा जाएगा, पर ऑलमोस्ट पूरी करेंसी वापस आ गई है।
देखिए प्रांजल, बहुत सारे जो ऑब्जर्वर्स हैं, कीन ऑब्जर्वर्स Modi जी और इनकी सरकार की के, और ख़ासकर इनकी जो स्टाइल है काम करने की, आ, वो ये मानते हैं कि कई बार ऐसा भी होता है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हर घटना में ऐसा होता होगा, कि जब कोई निगेटिविटी, जब कोई नकारात्मकता इस सरकार की ज़्यादा उजागर हो रही हो, उस वक्त अचानक शासन के द्वारा कुछ ऐसा भी किया जाता है पैरेलल, जिससे कि डाइवर्स डाइवर्ट हो जाए लोगों का ओपिनियन, लोगों का जो दिमाग है, लोगों के ऑब्जर्व करने का जो तौर तरीका है वो थोड़ा सा डाइवर्ट हो जाए। ये अक्सर होता है। मैंने तो एक बार ऐसा भी देखा कि एक न्यूज़ मैगजीन ने छापा था कि बहुत पहले बम्बई में एक घटना घट रही थी, मुंबई जिसको कहते हैं आजकल, वहाँ पर बाकायदे ही कहा गया था बड़े नेताओं द्वारा कि आप उसके लिए घबराइए मत, हम ऐसा कुछ उस समय करवा देंगे जिससे कि सारा का सारा ध्यान दूसरी तरफ चला जाएगा। तो ये कोई नई बात नहीं है, ये स्ट्रेटजी है। हो सकता है इसमें एक जुड़ाव भी हो, मैं नहीं जानता। लेकिन आप देखिए, नोटबंदी भारत में जो सरकार 2014 में आई, उसका बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था, बहुत बड़ा निर्णय था। और Modi जी ने तो प्रधानमंत्री के तौर पे जो बातें कही थी, उन्होंने कहा ये तो महज 50 दिनों की परेशानी है। सौ से ऊपर लोग मारे गए पूरे देश में, सभी जानते हैं। और सौ से अधिक लोगों के मारे जाने के अलावा जो इतनी बड़ी क्षति हुई, उसी समय सारे बड़े इकोनॉमिस्ट कह रहे थे, उनकी बात तब उतने कन्विंसिंग ढंग से लोगों के गले नहीं उतरी। लेकिन अब तो भारत सरकार ही कह रही है, उसका रिजर्व बैंक ही कह रहा है कि 99.3 परसेंट सारी की सारी करेंसी वापस आ गई। अब मेरा ये कहना है कि प्रधानमंत्री जी ने उस वक्त ऐसी ऐसी बातें कही थी जो कोई गंभीर राजनेता किसी भी मुल्क का नहीं कहता। उन्होंने तो ये भी कहा था कि मुझे चौराहे पर जहाँ कहोगे आ जाऊँगा और जो सज़ा दोगे वो, बल्कि सज़ा के बारे में भी उन्होंने कुछ कह दिया था, मैं उसको यहाँ कोट नहीं करना चाहूँगा। मुझे लगता है कि नोटबंदी पर पूरी सरकार को, पूरी सरकार को सिर झुकाकर माफ़ी मांगनी चाहिए इस देश से, और सिर्फ माफ़ी से काम नहीं चलेगा। मुझे लगता है कि आगे इस सरकार को कहना चाहिए कि वित्तीय मामलों में कोई भी फैसले हम इस तरह से नहीं लेंगे, उसके लिए हम बाकायदा लोगों से विचार विमर्श करेंगे, अपोजिशन पार्टी से भी विचार विमर्श करेंगे, पार्लियामेंट से विचार विमर्श करेंगे। आश्चर्यजनक है कि नोटबंदी का फैसला सिर्फ एक या दो व्यक्तियों ने किया था, कैबिनेट ने भी नहीं किया था।
तो ये नोटबंदी का जो मकसद क्या था वो आज तक क्लियर नहीं हो पाया है, और स्पेशली इस रिपोर्ट के बाद, क्योंकि जो प्रोजेक्ट किया गया था कि इससे ब्लैक मनी पे रोक लगेगी, आतंकवाद पे रोक लगेगी, नक्सलवाद पे रोक लगेगी, और अब उल्टा प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि एक अर्बन नक्सल्स की साजिश चल रही है, मतलब ऐसा प्रधानमंत्री को असैसिनेट करने की, तो आखिर इसका मकसद क्या था फिर?
देखिए, मैं जो समझता हूँ बहुत सारे विचार आए हैं कि नोटबंदी किन कारणों से की गई। एक कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी का भी कहना है कि अपने कारपोरेट मित्रों को फ़ायदा पहुँचाने के लिए की गई। मैं आ, सभी विवरणों में नहीं जाऊँगा, लेकिन एक जर्नलिस्ट के तौर पे जो मुझे लगता है और लोगों से बातचीत करते हुए जो मैंने एक आ, आ, एक आम आदमी की तरह देखा है इसको, उसमें मुझे लगता है तीन चार पहलू इसके हैं। पहली चीज़ तो आ, इसका नतीजा क्या निकला, किस कारण हुई ये तो Modi जी ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं, उनकी सरकार बता सकती है। इसका नतीजा क्या निकला, छोटे मझोले जो हमारे कारोबार थे, जो छोटे छोटे कल कारखाने थे, फैक्ट्रियां थीं, वो सब तबाह हो गई। भारी पैमाने पर बेरोज़गारी फैली, खासकर शहरों में, मझोले शहरों में, बड़े शहरों में काम करने वाले इस सेक्टर के जो लोग थे, बिल्कुल वो गांव में वापसी हुई।
असंगठित सेक्टर जो था वर्ग,
और लोगों का मानना है, एक एस्टिमेट, कोई सर्वे तो नहीं इस तरह से प्रॉपरली हो सका है, लेकिन एक माना जाता है कि साठ एक परसेंट लोग गांव से लौटे नहीं। दूसरी बात कि ये बात सही है कि कारपोरेट दोस्तों को ज़रूर फ़ायदा हुआ, क्योंकि अगर फ़ायदा ना होता तो आप देखिए नोटबंदी के समय या उसके बाद भारत के किसी बड़े कारपोरेट घराने ने कभी शिकायत नहीं करी कि इससे इकॉनमी ध्वस्त हो जाएगी। तीसरी बात कि यूपीए यूपी का जो चुनाव था उसके ऐन पहले ये नोटबंदी हुई थी। मैं एक संजोग इसमें देख रहा हूं कि भाई 8 नवंबर को नोटबंदी हुई, सारे पुराने नोट बेकार हो गए, 17 जनवरी को यूपी के विधानसभा चुनाव घोषित हो गए। और मुझे ऐसा लगता है कि सभी जानते हैं कि जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जिस देश की हैं, कैश में काफ़ी पैसे रखती हैं और वो ब्लैक जो काम आता है चुनाव में, तो ब्लैक मनी भले आई या ना आई, लेकिन बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी जो नेताओं की ब्लैक मनी गायब हो गई, सिर्फ एक ही जगह ब्लैक मनी रही और एक ही जगह जो ब्लैक मनी रही उसका फायदा उस पार्टी को साफ साफ दिखा। भाई उसी समय बीएसपी के फंड की जांच शुरू हो गई और रुपया निकल नहीं सक, सक निकाल नहीं सकी वो पार्टी। 27 दिसंबर को पार्टी फंड में जमा 104 करोड़ रुपए की ईडी जांच का आदेश हुआ। चुनाव में बीजेपी के 32 के मुकाबले सपा और बसपा के दो हेलीकॉप्टर नजर आ रहे थे। ऐसा लोगों का मानना है कि दो दो के दो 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 हेलीकॉप्टर उसके नजर आ रहे थे, यानी कुल मिलाकर चार हेलीकॉप्टर।
बीजेपी को नोटबंदी की ऐसा लगता है कि पहले से खबर थी, क्योंकि बड़े पैमाने पर नॉर्थ इंडिया में, साउथ इंडिया में, इवन नॉर्थ ईस्ट के कुछ एक इलाकों में पार्टी के लिए ज़मीन खरीदी गई, पार्टी के लिए दफ्तर नए बनवाए गए। अनेक राज्यों से रिपोर्ट आई और कई रिपोर्ट तो मीडिया में भी आई है। ये सब नोटबंदी के ऐन पहले हुआ था। और चुनाव नतीजे यूपी के 12 मार्च को आए, जाहिर है पार्टी को जीत मिली। तो मुझे ऐसा लगता है कि नोटबंदी का इमीडिएट भी कुछ कारण था। और कर्नाटक के चुनाव में भी आप देखें नोटबंदी का असर साफ-साफ दिखा। बहुत जगह कर्नाटक में एटीएम में लोग जाते थे पैसा निकालने के लिए, पैसे नहीं निकलते थे, तो बहुत दिनों तक किल्लत बनी रही। तो मुझे लगता है कि कई कारण होंगे। लोग कहते हैं कि इसमें सलाहकार के रूप में आरएसएस के कोई सज्जन हैं दक्षिण में, जिनका नाम लेकर मैं क्यों महत्व दूं, लेकिन अच्छे अकाउंटेंट माने जाते हैं। लोग कहते हैं कि उनकी भी सलाह थी। जो भी सलाह थी, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ प्राइवेट किस्म के लोग जो सरकार में नहीं हैं, जो कैबिनेट में नहीं हैं, उनकी योजना को एक तरह से अमली जामा पहनाया गया।
जब सलाह की हम अगर बात करें तो देश में अनेक ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं जिनका काम ही यही है, वित्तीय मामलों में प्रधानमंत्री को सलाह देना। पर जब नोटबंदी की हम बात करें तो उनसे कोई मशवरा नहीं किया गया था। इससे एक बड़ा सवाल ये भी उभरता है कि इस सर, मौजूदा सरकार में जो देश के इंस्टीट्यूशंस हैं उन पे लगातार हमला जारी है। आरबीआई कहती है कि हमें प्रिपरेशन का टाइम ही नहीं मिला, हमें पता तक नहीं था। तो ये हाल तो था नोटबंदी के समय इस देश का।
आप देखिए, गवर्नर जो थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, नोटबंदी से पहले की बात मैं कर रहा हूँ, बस थोड़े थोड़े समय पहले की, रघुराम राजन, आ, माना यह जाता है कि ठीक है वो भी उदारवाद के समर्थक हैं आर्थिक व्यवस्था में, कोई ऐसा नहीं कि वो कोई रेडिकल इकोनॉमिस्ट हैं और न तो कोई यूँ कहा जाएगा कि वो सोशलिस्ट इकोनॉमी के सपोर्टर हैं, लेकिन उन्होंने भी भारतीय अर्थव्यवस्था को जिस तरह से चलाया जा रहा था, जिस तरह वो जाती नज़र आ रही थी, उस पर उन्होंने कई बार चेतावनी दी गवर्नर के रूप में। और माना यह जाता है, हालांकि वो बहुत ही शरीफ आदमी नज़र आए, उन्होंने कभी खुल करके नहीं कहा कि कैसे उन्होंने नोटबंदी के प्रस्ताव का विरोध किया था, लेकिन बहुत सारे इनसाइडर हैं इस सरकार के को जानने वाले जो कहते हैं कि रघुराम राजन के सामने <clears throat> इस तरह का भले ही कोई औपचारिक प्रस्ताव न आया हो, लेकिन अगर कोई अनौपचारिक प्रस्ताव आया भी रहा होगा तो उन्होंने उसका विरोध किया होगा, क्योंकि जिस तरह उनको जाना पड़ा, क्योंकि उनके बढ़ाए जाने की बात चल रही थी कि उनकी मियाद और बढ़ाई जाएगी, उनका कार्यकाल और बढ़ाया जाएगा, लेकिन ऑल ऑफ सडन उन्होंने तय किया कि नहीं, अब फिर वो प्रोफेसरी करेंगे और चले गए। उसके बाद जो सज्जन आए उन्होंने कभी कोई बात नहीं, खुलासा नहीं किया बहुत सारी चीज़ों का, लेकिन आज उन्हीं का बैंक खुलासा कर रहा है कि सारी करेंसी अंदर आ गई। तो मुझे लगता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जैसी बड़ी संस्था इस देश की, इस देश की और जो वित्तीय मामलों में सलाह देने वाली संस्थाएं हैं सरकार को, जिनका जिक्र आप कर रहे हैं, बड़े थिंक टैंक गवर्नमेंट के जो हैं, स्टेट के जो हैं, उनको भी कोई मशवरा नहीं। यहाँ तक कि जो माना जाता है कि चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र जो होता है गवर्नमेंट का, उसको कम से कम कंसल्ट कंसल्टेशन उससे लंबी हुई होगी। मुझे लगता है कि वहाँ से भी कोई इस तरह की बातें सामने नहीं आई। तो आपका ये कहना, और बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं कि भारत की मौजूदा सरकार के कार्यकाल में जो संवैधानिक तौर पे संस्थाएँ काम कर रही हैं हमारी स्टेट के लिए, स्ट्रेंथन करने के लिए डेमोक्रेसी को, गवर्नेंस को बेहतर डायरेक्शन देने के लिए, उनको बिल्कुल बेमतलब बना दिया गया है।
और उस पर लगातार सवाल भी उठाए गए कि आरबीआई को ऑलमोस्ट आठ से नौ महीने लग गए ये बताने में कि कितनी करेंसी वापस आई है।
अब आप कल्पना कीजिए 2016 की घटना है और आप 2018 के अगस्त महीने में आप बता रहे हैं कि कितनी
आठ, माफ़ कीजिएगा, आठ नौ महीने नहीं, एक साल से ज़्यादा।
Exactly exactly. तो ये ये बताता है और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंदर काम करने वाले जो सीनियर एग्जीक्यूटिव्स हैं वो तो आश्चर्यजनक कुछ घटनाक्रमों का जिक्र करते हैं कि किस तरह से शुरू के दौर में सेक्रेसी मेंटेन की गई। वहाँ के स्वयं अधिकारियों को नहीं मालूम होता था कि उनके गेट पर सिक्योरिटी फोर्सेस खासकर आई मीन जो अर्धसैनिक बल जो हैं तैनात कर दिए गए। बहुत सारी चीज़ें बताई जाती हैं जो उनको भी अचरज है इस बार में। तो मुझे लगता है कि इस देश में नोटबंदी एक बहुत बड़ी अनर्थकारी घटना थी। एक ऐसी अनर्थकारी घटना थी कि इलेक्टेड जो चुनी हुई सरकार है, जो चुने हुए नुमाइंदे जनता के हैं, वो जनता की बनाई हुई अर्थव्यवस्था का विनाश करने के लिए ऐसा लगता है कि उनको मालूम नहीं था कि वो जो कदम उठा रहे हैं वो अर्थव्यवस्था की, इस देश की जनता की पूरी थाती का, थाती मतलब संपदा का एक तरह से विनाश कर रहे हैं। सौ लोगों से ज़्यादा लोग मारे गए और इतनी सारी मुसीबतें। आज भी इकॉनमी, आप कहते हैं कि ग्रोथ रेट बढ़ गई, अरे ग्रोथ रेट बढ़ गई इसका भी पोल खुलेगी और बहुत सारी पोल खुल रही है। तो कुल मिलाकर मुझे ऐसा लगता है कि नोटबंदी भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय आर्थिक इतिहास की एक दुर्घटना थी जिसने हमारी इकॉनमी को डिरेल किया। जिस तरह मौजूदा सरकार ने अनेक क्षेत्रों में हमारी प्रगति को डिरेल किया है, एजुकेशनल अगर इंस्टीट्यूशंस को देखें वहाँ पर तबाही का आलम है, कश्मीर को देखें वहाँ तबाही का आलम है, हर जगह डिरेल किया जा रहा है। ठीक उसी तरह से मेरा मानना है कि नोटबंदी को नोट इसी रूप में देखा जाना चाहिए कि अर्थव्यवस्था को वो डिरेल करने वाली घटना थी।
ये आखिरी सवाल होगा मेरा कि अगर नोटबंदी की इस पूरे मुद्दे को जनता तक लेके जाया जाए तो क्या ये Modi सरकार के लिए एक, क्या जिसे कहते हैं ताबूत में आखिरी कील की तरह काम करेगा?
मुझे लगता है कि इस मौजूदा सरकार ने अपनी इनकी जो गवर्नेंस की पूरी स्टाइल अगर देखा जाए तो भारत की जो बहुसंख्यक जनता है उसके हितों पर चोट पहुँचाने वाले असंख्य काम किए हैं। नोटबंदी उसमें बहुत प्रोमिनेंट है, बहुत प्रमुख है। लेकिन अब इस बात पर निर्भर करता है कि मौजूदा जो सत, जो जो राजनीतिक परिदृश्य है उसमें जो विपक्ष है वो किस तरह इन मुद्दों को जनता के सामने लाता है। क्योंकि एक बात तो माननी पड़ेगी, और मैं इस मामले में भारतीय जनता पार्टी का के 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 कामकाज की शैली का प्रशंसक हूँ कि वो अपनी बुरी बातों का भी क्या अद्भुत ढंग से प्रचार करते हैं। वो अपने ख़तरनाक जो कदम होते हैं, फैसले भी होते हैं, उनको भी किस तरह से वो जनता को समझा देते हैं। जनता पर जो तलवार लटकी है गर्दन पर, उसको कहते हैं ये बड़ी प्यारी चीज़ है, इसे गर्दन कटा लो, इसे तुम स्वर्ग चले जाओगे। माने कुछ अद्भुत शैली है इस सरकार की और इसको चलाने वाले लोगों की कि जनता के हितों पर हमला करने वाली चीज़ को भी ऐसा पेश करते हैं और जनता कहती है बहुत अच्छा हो रहा है। तो इसको कैसे काउंटर करे अपोजिशन? मुझे लगता है अपोजिशन को बीजेपी से सीखना होगा, प्रोपेगेंडा कैसा कितना महत्वपूर्ण है और बात करने की शैली कितनी महत्वपूर्ण है।
शुक्रिया उर्मिलेश अपना समय देने के लिए, और अगले हफ्ते एक नए मुद्दे के साथ हम फिर आपके साथ जुड़ेंगे। धन्यवाद। NewsClick देखने के लिए धन्यवाद।